नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। हमारे देश में चाहे कोई राजनेता ही क्यों ना हो या कोई IAS या IPS अधिकारी ही क्यों ना हो, हर किसी को अपने संपत्ति का ब्यौरा सरकार को देना पड़ता है। लेकिन अगर Bihar की बात करें तो Bihar में 36 ऐसे IAS अधिकारी और 3 ऐसे IPS अधिकारी हैं जिन्होंने अपने संपत्ति का ब्यौरा सरकार को नहीं दिया है। उन्होंने नहीं बताया है कि आखिरकार उनके पास कितनी चल और अचल संपत्ति है, कितने कैश के मालिक हैं, कितने जमीन के वो मालिक हैं। दरअसल सरकार ने 15 जून का लास्ट डेट दिया है, अभी 15 दिन और बाकी हैं, लेकिन अब तक IAS और IPS अधिकारियों ने अपने संपत्ति का ब्यौरा। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। हमारे देश में हर एक नेता, राजनेता या IAS या IPS अधिकारी क्यों ना हो, हर किसी को अपने संपत्ति का ब्यौरा सरकार को देना पड़ता है। उन्होंने उन्हें बताना पड़ता है कि उनके पास कितनी चल और अचल संपत्ति है, कितने कैश के वो मालिक हैं, कितने ज़मीन के वो मालिक हैं, कितने उनके पास ज्वेलरी है, कितने उनके पास गाड़ियां हैं। आपको बताएं कि अब Bihar की अगर बात कर ले तो Bihar के 36 ऐसे IAS अधिकारी हैं और 3 ऐसे IPS अधिकारी हैं जिन्होंने अब तक अपने संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया है। दरअसल अपनी संपत्ति का ब्यौरा देने की जो आर्थिक, जो अंतिम तिथि थी वो थी 15 फरवरी। चूंकि 15 फरवरी अब क्रॉस भी कर चुका है, मई महीन-, महीना भी जो है वो खत्म होने को है, लेकिन इन अधिकारियों ने अपने संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया है, जिसके बाद अब सरकार कार्रवाई करने के मोड में है। तो आखिरकार Bihar के ये 36 कौन आई-, ऐसे IAS अधिकारी हैं और 3 ऐसे कौन से IPS अधिकारी हैं जिन्होंने ऐसी हिमाकत की है। सरकार के आदेश के बावजूद Bihar के उनतालीस वरीय अधिकारियों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा घोषित नहीं किया है। इसमें 36 सीनियर IAS और 3 IPS अफसर शामिल हैं। संपत्ति का ब्यौरा नहीं मिलने के बाद सामान्य प्रशासन विभाग ने इन्हें अल्टीमेटम जारी किया है। संपत्ति की जानकारी 15 फरवरी तक ही देनी थी। प्रावधान के अनुसार संपत्ति का ब्यौरा सार्वजनिक नहीं करने की स्थिति में उनके वेतन से कटौती समेत प्रशासनिक कार्रवाई करने का नियम है। सूबे के जिन वरीय IPS अधिकारियों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा तक नहीं दिया है और अब तक नहीं दिया है, उनमें केंद्र प्रतिनियुक्ति पर गए वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के सचिव सुनील बर्थवाल, युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय के सचिव सुजाता चतुर्वेदी, स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव संजय कुमार, राज्यसभा सचिवालय के सचिव राजीत पुन्हानी, औषध विभाग रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के सचिव अरुणीश चावला, पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष राहुल सिंह, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग के प्रधान सचिव पंकज कुमार, पेयजल एवं स-, स्व-, स्वच्छता विभाग भारत सरकार के संयुक्त सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव, मगध प्रमंडल के आयुक्त मयंक वड़वड़े, नगर विमानन मंत्रालय के संयुक्त सचिव असंगबा चुबा आओ, औषध विभाग रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के संयुक्त सचिव पलका साहनी, पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के संयुक्त सचिव आर लक्ष्मण, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के संयुक्त सचिव अजय यादव, उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग उद्योग एवं वाणिज्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव बाला मुर्गन डी, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय के निदेशक अश्विनी दत्तात्रेय ठकरे, मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के उपाध्यक्ष आदेश तीतर, तीतर मारे, राजस्व विभाग वित्त मंत्रालय के निदेशक मनोज कुमार सिंह, patna नगर आयुक्त अनिमेश कुमार परासर शामिल हैं। इनके अलावे कटिहार के बंदोबस्त पदाधिकारी नरेश झा, लखीसराय डीएम रजनीकांत, राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव मुकेश कुमार सिन्हा, सहरसा के बंदोबस्त पदाधिकारी विश्वनाथ चौधरी, नागालैंड सर्वंग में सेवारत डॉक्टर जितेंद्र गुप्ता, खगड़िया बंदोबस्त पदाधिकारी अरुण कुमार झा, पंचायती राज विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर विद्यानंद सिंह, बेगूसराय के नगर आयुक्त सत्येंद्र कुमार सिंह, जमुई के बंदोबस्त पदाधिकारी पवन कुमार सिन्हा, नवादा बंदोबस्त पदाधिकारी मनोज कुमार, नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के निदेशक श्याम बिहारी मीना, राज्य निर्वाचन आयोग के ओएसडी संजय कुमार, राज्य परिवहन आयुक्त विशाल राज, एड्स नियंत्रण सोसाइटी के परियोजना निदेशक अनिल कुमार व महुआ अनुमंडल पदाधिकारी चंद्रमिया अत्री के अलावे सामाजिक वानिकी के जो खंडूजा और ऐसे तमाम अलग-अलग अधिकारियों का नाम शामिल है जिन्होंने जो है नियम अनुसार ये कार्य नहीं किया, उन्होंने अपनी संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया, जिसके बाद अब उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो देखिए, हमने आपको वो तमाम 36 IAS अधिकारी और 3 IPS अधिकारियों के नाम बताए। आखिरकार वो कौन-कौन से विभाग से आते हैं जिन्होंने अब तक, यानी 15 फरवरी ही लास्ट डेट था, लेकिन 15 फरवरी के बाद अब मई हो गया है, लेकिन बावजूद इसके इन्होंने अपने संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया, जिसके बाद अब नीतीश सरकार यानी Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं।